हेलो एवरीबॉडी, सो आज के इस वाले वीडियो में हम देखेंगे कि आप लोग किस तरीके से अपनी परसेंटेज को 90 के आसपास ले जा सकते हो बाय सिंपली फॉलोइंग 7 स्टेप्स। चलिए देखते कैसे। सो, इसके लिए आपको चाहिए effective strategies, effective strategies and focused revision. और अगर आप लोग के पास ये दो इफेक्टिव चीज़ें होंगे तो आप लोग आराम से 90 प्लस परसेंटेज ले आ सकते हो आने वाले board exams. सो इस वाले वीडियो में हम इसी चीज़ के बारे में बात करेंगे। So welcome back to the channel. आइए हम इस चीज़ के बारे में जानते हैं। So if I talk about the question pattern, यहाँ पर CLASS 10 के लिए 50% of the questions will be from, uh, you know the question based, uh, sorry, the concept based questions, resource based questions and all, okay? And यहीं पर अगर हम देखें CLASS 12 के लिए तो ये, ये होंगे खाली 40% एंड 20% दोनों में मतलब, uh, uh, you know objective type questions या तो फिर MCQs बोले, मतलब बुक रिलेटेड, ठीक है। एंड देन आपके 30% अगर हम देखें तो CLASS 10 में 30% एंड CLASS, uh, 12 में 40% ऐसे क्वेश्चंस रहेंगे जो मतलब शॉर्ट आंसर लॉन्ग आंसर जो आप लोगों ने मतलब, uh, ये, ये वाले जो चैप्टर रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे, ये सभी मतलब इन, इन, इन सभी चीज़ों से आप लोगों को 40 एंड 30 परसेंटेज के क्वेश्चंस मिल सकते हैं, ठीक है। एंड, uh, अगर हम बात करें ये 50 परसेंटेज वाले, 50 एंड 40 परसेंटेज वाले, तो यहाँ पर किस तरीके के क्वेश्चंस आपको मिल सकते हैं? यहाँ पर मिलेंगे एक तो MCQs वाले, ठीक है, एंड कॉन्सेप्ट बेस्ड। मतलब कॉन्सेप्ट बेस्ड भी ये नहीं कि आप लोग को बुक से बाहर आएंगे, नहीं होंगे बुक के कॉन्सेप्ट ही, पर आप लोगों को जब आप लोग तैयार कर रहे होंगे किसी भी टॉपिक को, है ना, तो आप लोग इस तरीके से उस टॉपिक को तैयार करिए कि मतलब जिस तरीके के भी क्वेश्चंस आ सकते हैं ना, जितने भी पॉसिबल क्वेश्चंस हैं उनसे मतलब जो बन सकते हैं वो उन सभी क्वेश्चंस को आप लोग आराम से टैकल कर सकते हो। और फिर वो एक केस को भी मतलब इन उन, उ, उसी क्वेश्चंस को एक के, केस के यू नो केस में कन्वर्ट करके आप लोग के आग-, आगे रखेंगे, तो फिर हाँ उस तरीके से आपको इसको टैकल करना पड़ेगा, ठीक है। तो आइए ह-, अब हम देखते हैं कि आप लोग किस तरीके से आने वाले एग्जाम्स में, माने आने वाले 2024 board exams में किस तरीके से आप 90% के आसपास आ सकते हो बाय सिंपली फॉलोइंग 7 स्टेप्स, जिसमें से फर्स्ट स्टेप है practice previous years question paper. Practice previous year question, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, this is very very important. मतलब when you start this PYQs and all, you know, at that time you will get the idea like what kind of question will be from, from that topic and the chapter, okay? So इसलिए आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी ज़रूरी है, ठीक है, वो भी PYQs, क्योंकि PYQs अगर आप देखोगे तो आप लोग मतलब ये भी अनुमान लगा सकते हो कि इस वाले टॉपिक से यू नो कितने मार्क्स के क्वेश्चन बन सकते हैं। तो, तो इसके लिए आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन मतलब प्रीवियस PYQs बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंड उसके बाद आपको ये चीज़ ध्यान में रखना है, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप लोगों को अपने अपने जो वीक एरियाज होते हैं, सभी के अपने अपने वीक एरियाज होते हैं, है ना, तो उस वीक एरियाज पे आपको काम करना है, ठीक है। कोई भी टॉपिक हो या तो फिर कोई भी सब्जेक्ट क्यों ना ले लो, है ना, तो आप लोगों को अपने वीक एरियाज से मतलब, अ, पीछे नहीं हटना है। जैसे हम बोलते हैं ना कि अगर मतलब कोई भी चीज़ ऐसे आपको पसंद नहीं है या तो फिर आप उसे मतलब उसमें आपकी ग्रिप अच्छी नहीं है तो फिर आप उसको अवॉइड करने की कोशिश करते हैं, है ना, पर इस मामले में आपको उसको अवॉइड नहीं करना है बस, ठीक है। उसको आपको इग्नोर नहीं करना है, उस, उसके पीछे आपको जाना है और उसको बहुत ही अच्छे तरीके से मतलब समझना है, सो that कल के दिन अगर उसी टॉपिक से कोई भी कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आ गए तब भी आप कर सको, ठीक है। तो this is point number one जो आपको करना ही है। And the point number two, and the point number two is solve sample papers and mock test. इससे क्या होगा कि मतलब है ना कि आपको क्वेश्चन पैटर्न अच्छे से समझ आएगी एंड फिर आपके स्पीड को भी आप ट्रैक कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि बोर्ड एग्जाम में क्या होता है कि चलो ठीक है, माना कि आपने सभी क्वेश्चंस आपको आते थे, पर अगर आप टाइम पर उन सभी चीज़ों को नहीं कर पाते हो तो फिर वहाँ पर भी प्रॉब्लम आ सकती है। इसीलिए आपको अपने टाइम को भी, अपने स्पीड को भी you know improve करते जाना है। इसीलिए आपको सैम्पल पेपर भी सॉल्व करना है एंड मॉक टेस्ट देना है आपको, ठीक है। एंड एक चीज़ और कि don't rely solely on guides. अब जैसे मतलब you know होते हैं ना कि कई सारे बच्चे की मतलब उन्होंने दस एग्जाम के लिए एक गाइड बुक खरीद लिया तो फिर वो लोग क्या करते हैं कि पूरी you know पूरी मतलब उनकी प्रिपरेशन का खाली वो लोग मतलब वो गाइड गाइड के ही ऊपर डिपेंड करते हैं। ये भी नहीं करना, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि आप लोगों को गाइड फॉलो नहीं करना है, गाइड को भी फॉलो करना है, ठीक है। गाइड बुक जो मिलते हैं मार्केट में उसको भी फॉलो करना है, पर उसके साथ साथ आपको N C E R T, N C E R T बहुत ही अच्छी तरीके से फॉलो करना है, क्योंकि क्वेश्चन बनेंगे एन सी ई आर टी से, क्वेश्चन नहीं बनेंगे आपके गाइड बुक से, क्वेश्चन नहीं बनेंगे आपके बाहर के बुक से, ठीक है। चाहे आप कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए बाहर की बुक की हेल्प ले लो, वो ठीक है, वो अच्छी बात है, पर क्वेश्चन बनेंगे, क्वेश्चंस बनेंगे खाली एन सी ई आर टी से। तो इसीलिए आपको N C E R T को, N C E R T को इग्नोर नहीं करना है, ठीक है। ये चीज़ है दूसरी बात। अगर हम तीसरी बात की बात करें तो यहाँ पर आपको सीखना है TimeManagement. टाइम माने मतलब आप लोग अपने प्रिपरेशन टाइम में किस तरीके से हर एक सब्जेक्ट को you know time दे सकते हो। हाँ, ये होता है कि कई सारे बच्चे होते हैं ना कि कोचिंग वो लोग ज्वाइन करते हैं और फिर कोचिंग्स में जिन सब्जेक्ट्स के कोचिंग्स वो लोग लेते हैं खाली उन्हीं सब्जेक्ट्स के इर्द गिर्द वो लोग सारा अपना टाइम निकाल देते हैं। पर ये नहीं करना है आप लोगों को। आप लोगों को एकदम वाइसली होकर, एकदम स्मार्टली होकर हर एक सब्जेक्ट के लिए टाइम को अलोकेट करना है, ठीक है। और हर एक दिन आपको उस सब्जेक्ट को टाइम देना उतना, चाहे भले आप मतलब you know आपने सारा कर लिया हो या तो फिर बहुत ही कम कर लिया, पर फिर भी आपको हर एक दिन हर एक टाइम you know उस सब्जेक्ट को भी टाइम दे करना, मतलब इन्वेस्ट करना है टाइम, ठीक है। तो ये रही आपकी आ, <clears throat> तीसरी point. And the fourth point is revise smartly. मैं आपको ये बोलूँगा कि अपने खुद के नोट्स बनाइए, ठीक है। You know जब आप अपने खुद से नोट्स बनाओगे ना तो उस नोट्स को आपको रटना नहीं पड़ेगा, उस, उस, उस नोट्स को आपको समझना नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो आपके बनाए हुए नोट्स हैं। तो इसीलिए अपने खुद के नोट्स बनाइए और नोट्स इस तरीके से बनाइए कि मतलब खाली जो हाईलाइटेड पॉइंट है नहीं, एकदम कॉन्साइज वे में आप लोग अपने नोट्स को बनाइए, ठीक है। ये नहीं कि सारा बुक आप रटने बैठ जाओ, ये नहीं करना, आपको रिवाइज करना है पर स्मार्टली, ओके, स्मार्टली रिवाइज करना है। और ये तो मतलब आप लोगों को पता चल ही जाएगा अगर आप लोगों ने, अब अगर आप लोग पी वाई क्यूज़ को अच्छे तरीके से करते हो कि कौन-कौन से कंसेप्ट यू नो हर एक एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ठीक है। फ्रिक्वेंटली हो, होता है ना, कई सारे ऐसे कॉन्सेप्ट्स भी होते हैं आपकी बुक्स में जो हर एक साल रिपीट होते रहते हैं, मतलब क्वेश्चंस ए टू जेड मतलब एग्जैक्टली रिपीट नहीं करते वो लोग, पर कॉन्सेप्ट वही रखते हैं, पर क्वेश्चंस मतलब नहीं बना देते। पर फिर भी आप लोग को क्या करना है कि कौन से कंसेप्ट फ्रिक्वेंटली पूछ सकते हैं, है ना। जैसे अब मेरी सब्जेक्ट की बात करो तो फिर you know CLASS 12 में अगर हम देखें तो डबल फर्टिलाइजेशन ये, ये बहुत बार रिपीट होते रहते हैं, होते रहते हैं। तो आपको इस टॉपिक को बहुत ही अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना है। ये नहीं कि बस मतलब लास्ट ईयर इस तरीके से क्वेश्चन आ, आ, आ गया था तो फिर इस ईयर भी वही तरीके से क्वेश्चन आएगा उसी टॉपिक में से। नहीं, आपको रटना नहीं, आपको इस तरीके से अपने टॉपिक को तैयार करना है कि भले ही मतलब, अ, एग्जामिनर कहीं से भी क्वेश्चंस उठा सकते हैं, मतलब है ना, वो उस कंसेप्ट के कहीं से भी क्वेश्चन उठा सके, उस क्वेश्चंस को आप लोग अच्छी तरीके से हैंडल कर पाओ। इस तरीके से आपको रिवाइज करना है, ठीक है। ये रही आपकी, अ, fourth point. And the fifth point, this is very very important, ठीक है, स्टे काम एंड पॉजिटिव। अब इन दिनों क्या होता है कि आप लोगों के पास मतलब आप लोग ना बहुत, अ, आप लोग मतलब प्रोएक्टिव स्टेट में हो, ठीक है। अ, आपके दोस्त भी पढ़ रहे हैं, आपके पड़ोसी भी पढ़ रहे हैं, पड़ोसी में मतलब जो भी आपके फ्रेंड्स हैं वो भी पढ़ रहे हैं, और आपके से, आ, मतलब सारे स्कूल ही पढ़ रहे हैं। तो फिर एक तरीके से एक प्रेशर बिल्डअप होता है, ठीक है, आपके, आ, चाहे आपके, आ, सर्कल में हो या फ्रेंड्स के बीच में हो या तो फिर फैमिली प्रेशर भी होते हैं। चलो ये, ये मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप लोगों को एकदम बहुत ही चिल होकर मतलब ये नहीं कुछ, कुछ भी नहीं होगा, ये वो, ये नहीं करना है आपको। आपको फोकस रहना है पर बहुत ही काम होकर। Calmness is another key factor जो आपको 90 मतलब 90 भी क्या बोलूँ, जो आपको बहुत ही अच्छे मार्क्स की तरफ ले जा सकता है। कामनेस, एकदम काम रहना है, स्टे पॉजिटिव, है ना। अगर आप पॉजिटिव रहोगे, अगर आप काम रहोगे तो आपके हॉर्मोन्स भी उसी तरीके से काम करेंगे, आपके हॉर्मोन्स आपको रेगुलेट करेंगे। अगर आप मतलब अंदर से, अगर आप काम हो, अंदर से सभी सिस्टम आपके ठीक है, तो ही आपकी क्या होगा, यू नो एफिशिएंसी बढ़ सकेगी इस, उस पर्टिकुलर चीज़ की तरफ, है ना। तो इसीलिए आपको स्टे काम, एकदम मतलब पॉजिटिव रहना है, शांत रहना है, है ना। उस चीज़ को भी समझना है कि हाँ एग्जाम्स आ रहे हैं, हमको पढ़ना है, पढ़ाई करेंगे, पर एकदम काम होकर, ठीक है। ये रही आपकी fifth point. Now the sixth point is stay healthy, you know healthy lifestyle is very very important. मैंने दे-, मैंने, मैंने देखा है कई सारे बच्चे क्या करते हैं कि you know exams के, अगर एग्जाम्स, अ, you know नज़दीक आ रहे हैं तो फिर वो लोग ना अपना खाना पीना ही बंद कर देते हैं, मतलब, अ, उस चीज़ों पर वो लोग ध्यान ही नहीं करते, है ना। तो इससे क्या होता है कि एक तो आपकी फिजिकल, है ना, फिजिकल हेल्थ बिगड़ जाती है। जैसे, अ, मतलब, अ, एक, एक हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल, ठीक है, जैसे आपने बहुत ही अच्छी, अच्छी तरीके से आपने पढ़ाई की है इस बार, इस बार के BOARDS के लिए, तो क्या हुआ कि कल, जैसे मानो कि कल एग्ज़ाम है और आप, आपको बहुत ही तेज़ बुखार आ गया आज के दिन, है ना, तो क्या होगा कि आपके कल वाले एग्ज़ाम में आप उतने अच्छे तरीके से परफॉर्म नहीं कर सकोगे। अ, अगर आप you know like मतलब जब आपकी इंटरनल, जब आपकी हेल्थ ही बहुत ही ख़राब है, तब आपकी वो एफिशिएंसी खुद ब खुद नीचे आ जाएगी, नीचे आ जाएगी, एफिशिएंसी नीचे आ जाएगी, ग्राफ नीचे आ जाएगी। तो इसीलिए आपके लिए मतलब स्पेशली इस समय पर stay healthy, you know health भी आपको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, ठीक है। प्रॉपर स्लीप, एकदम बैलेंस डाइट और एक्सरसाइज वगैरह भी आप लोग कर सकते हो। मतलब फिजिकली आप अगर आप फिट रहोगे ना, फिजिकली अगर आप मतलब एकदम एनर्जाइज रहोगे, तभी आप मेंटली भी you know like energize fit रहोगे, ठीक है। अगर, अगर आप मतलब अपने हेल्थ को कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो तो कहीं ना कहीं जाकर इम्पैक्ट बढ़ेगा। हालाँकि अभी आपको नहीं लगता है कि वो हो सकता है, पर होगा ज़रूर। इसीलिए do not neglect your health, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर ये बताऊंगा कि यहाँ पर जो, अ, स्टे काम वाला जो है पॉइंट है, इस पर आपको ना डाउट नहीं करना है, ठीक है। आपको लगता होगा शायद कि मैंने स्कूल्स में कुछ भी नहीं सीखा, है ना। आपको लगता होगा कि आप, आप लोगों ने स्कूल्स में ये वन ईयर के, आ, ये, ये जो टाइम पीरियड था आप लोगों के पास, आप लोगों ने बस मस्ती किया, है ना, बस मतलब, आ, पढ़ाई पे ध्यान नहीं दिया, ये वो आप लोग सोचते, सोच, सोचते होंगे शायद। पर यह है कि आपको डाउट नहीं करना। क्यों डाउट नहीं करना है? भले ही आप लोगों ने अपने स्कूल, स्कूल्स में, यू नो, स्कूल्स में आप लोग अटेंटिव नहीं थे, पर आप लोग ब्लैंक नहीं हो। ये बहुत ही बड़ी बात है कि आप लोग ब्लैंक नहीं हो, आप लोग एकदम ब्लैंक मतलब होते हैं ना कि कई सारे, जैसे आप, अ, मतलब जैसे आप क्लास नाइन से क्लास टेन में आ गए थे, ठीक है। तो क्लास टेन में आप जब आप पहली बार पढ़ाई कर रहे थे, आप बहुत ही ब्लैंक थे। आपको जिसने, जैसे आपको, अ, अ, you know like, acid base के बारे में जैसे पढ़ाई, मतलब, अ, आप लोग केमिस्ट्री क्लास में बैठ गए, है ना, या तो फिर आप कोई एक टॉपिक बाहर के कोई टॉपिक जैसे फोटोसिंथेसिस के बारे में आप पढ़ रहे हो, तो आप लोग हो सकता है कि पहली बार पढ़ रहे हो तब, ठीक है। पर, पर अभी का सीन वो नहीं है। आप लोगों ने वो सभी चीज़ें जो आप पढ़ोगे या तो फिर जो आपको जो, जो एग्जामिने, जो एग्जामिनेशन में आएंगे क्वेश्चंस, वो सभी चीज़ आप लोग पहले से ही पढ़ चुके हो। बस आपको ये है कि वो भले ही आपके कॉन्शियस माइंड में नहीं है वो, पर आपके सबकॉन्शियस माइंड में ज़रूर है। तो इसीलिए आपको डाउट नहीं करना है, ठीक है। आपको स्टे, आपको काम रहना है, आपको पॉजिटिव रहना है, और आपने जितने भी जो भी आपने नॉलेज गेन किया आपके स्कूल्स में, उसको लेकर आपको डाउट में नहीं रहना। हाँ, मतलब जाए, मतलब वीकनेस, वीक पॉइंट्स होते हैं आपके, है ना, तो उन वीक पॉइंट्स को आपको क्या करना है, आपको क्लियर करना है अभी के टाइम पर, पर, पर अपने आप को डाउट नहीं करना है, ठीक है। ये था आपका fifth point. And the last point is don't procrastinate, ठीक है। मतलब अभी आप लोग एक मेंटल स्टेट में हो, ठीक है। आप लोग क्या होता है कि अगर, अ, मानो कि कोई आप कोई प्रॉब्लम कर रहे हो, है ना, कोई क्वेश्चंस कर रहे हो फिजिक्स के या तो फिर मैथमेटिक्स के, तो फिर उसमें आपको मतलब प्रॉब्लम आएगी, तो उस प्रॉब्लम से आपको नहीं भागना है और प्रोक्रेस्टिनेट कर, नहीं करना है कि हाँ मतलब मेरा तो ये होगा, मेरे से नहीं होगा, ये वो, ये नहीं करना आपको, प्रोक्रेस्टिनेट नहीं करना है, ठीक है। क्योंकि अगर आप प्रोक्रेस्टिनेट करोगे ना, मतलब आप ख्याली पुलाव में चले गए, तब फिर आपको स्ट्रेस होगा, ठीक है, एड्रेनलिन रश होगा, मतलब, और फिर क्या आपके परफॉर्मेंस भी गिर सकता है ना। जो आप जिस तरीके से जा रहे हो, जिस तरीके के जुनून आप में होंगे, वो उन सभी चीज़ों पर अफेक्ट होगा। तो इसीलिए प्रोक्रेस्टिनेट नहीं करना है, ठीक है। और एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, कि अवॉइड डिस्ट्रैक्शन, डिस्ट्रैक्शन को अवॉइड करना है। जितने भी आपके सोशल मीडियाज़ होंगे, है ना, सोशल मीडिया, सोशल मीडिया हैंडल्स होंगे जो आप, आप लोग चलाते होंगे ना, फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, ये वो, तो इन सभी चीज़ों को आपको अभी फ़िलहाल के लिए दो तीन महीने के लिए फुल स्टॉप पे ले जाना है, ठीक है। डिस्ट्रैक्शन, अपने आप को डिस्ट्रैक्शन से अवॉइड करो, ठीक है। डिस्ट्रैक्शन ये नहीं कि खाली फ़ोन से ही डिस्ट्रैक्शन होता है, फ़ोन डिस्ट्रैक्शन बहुत कहीं से हो सकता है ना, जैसे आपको कोई मतलब ये मतलब दोस्त ने किसी चीज़ों, अ, मतलब, अ, कहीं मतलब बोल दिया कि हाँ चलो आज कहीं जा, जाते कुछ करते ये वो, आप उन सभी चीज़ों को अवॉइड करेंगे, ठीक है। डिस्ट्रैक्शन पे नहीं जाना है अभी आपको। एंड एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको ये बताऊंगा रिवाइज स्मार्टली के पॉइंट पर कि डोंट स्किप ब्रेक्स, ठीक है। ब्रेक आपको लेना है, मतलब ये नहीं कि आपको अपने आप को टॉर्चर करना है कि हाँ बस पढ़ाई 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 पढ़ाई, नो, पढ़ाई करना है आपको, है ना, स्मार्टली करना है, अच्छी तरीके से करना है पढ़ाई, पर बीच बीच में आपको ब्रेक्स भी लेना है, ठीक है। रेगुलर ब्रेक्स अगर आप लोगे तो फिर आपकी, अ, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी, ठीक है, आपकी एफिशिएंसी और बरकरार आएगी। तो इसीलिए, अ, टाइम टाइम पर आपको है ना ब्रेक वगैरह ऐसे मतलब, अ, मतलब फन टाइम भी ज़रूर करना है, पर ये नहीं कि फन टाइम कर, करते समय आप बस पूरा उसमें ही मगन हो जाओ कि हाँ चलो डिस्ट्रैक्शन करते हैं ये वो, ये नहीं करना है, ठीक है। इन सभी चीज़ों को अगर आप अवॉइड करोगे एंड जो भी मैंने यहाँ पर आप लोगों को बताया स्टे काम वाले पॉजिटिव पॉइंट, ये इन सभी चीज़ों को अगर आप करोगे तो मैं आपको लिख कर देता हूँ कि आपको 90% के आसपास आपके परसेंटेज आते हुए आपको मिलेंगे, ठीक है। तो ये था हमारा आज का वीडियो कि आप लोग किस तरीके से अपने मार्क्स को 90% से भी ऊपर ले जा सकते हो लास्ट मोमेंट में वो भी। So yes, I hope you have understood so many things from this video. And अगर आपको किसी भी पॉइंट पर अगर आपको, अ, डाउट है या तो फिर आपको समझ नहीं आ रहा है तो please let me know in the comment section. And, and अगर आपको किसी भी तरीके की हेल्प चाहिए मेरे से, मे-, मेरे लेक्चर्स के थ्रू, या तो फिर आपको गाइडेंस की ज़रूरत है, तो फिर आप लोग कमेंट डाउन कर सकते हो, ठीक है। उन सभी चीज़ों पर मैं अपना पूरा टाइम दूंगा। सो यस, ये था आज का video. I hope you have enjoyed the video and मिलेंगे अगले वाले वीडियो में। Thank you.